रेसलर सगर धनकड़े के निधन मामले पर गिरफतार हुए डबल ओलम्पिक पदक विजेता रेसलर सुशिल कुमार जिनकी गिरफतारे के बाद अब सामने आया है पुलिस के हाथ CCTV फुटेज बताया जारा है कि CCTV फुटेज 6 मई का है जब कि 4 और 5 मई की रात की बीच चतरसाज स्टेडियों में पहलवान सागर धनकड़े के निधन के बारदात हुए ठीज बता दे कि CCTV फुटेज अब सामने आचका है जिसमें शुशिल कुमार एक कार में बैठे हुई एक शक्स के साथ नसर आ रहे है खबरों की माने तो तस्वीर मेरट टोल की है जिसमें दिली पुलिस इस तस्वीर के अधार पर ही आगे की केस की तहकीकात कर रही है जिस कार में चेटर साथ स्टेडियम में हुई घटना के बाद शुशिल कुमार अब शे दिन तक पुलिस की इरास्व में है जहां पर उन से लगातार सागर धनकड़े के निधन मामले पर वो रही है पूछतास इसे के साथ कार में बैठे शक्स की भी तलाश की जा रही है खब घटना को अन जाम रहा है की कम्रे में कबजे को लेकर विवाद हुआchu रोग है कि सागर धंकड़े के निधन मामले पर शुशि कुमार शामरा तभी से उस पर पुलिस की नजर ठी और फाइनेलि पुलिस कमार और उसके अरौपी अजे को गिरवतार कर लिया है और अब जाद चल रही है यहां पर आगे की जानकारी की और साथ ही उन्नों लोगों पर जो इस मामले पर फराड चाल रही है एक्सलाइस रश्नी दिपोर्ट